योग आसन प्राणायाम आदी करते हैं तब इसका पूरा लाव होता है तो मैं आपको आपकी जिन्दगी के लिए छोटे छोटे कुछ चार नियम बताना चाहता हूँ और ये चार नियम का पालन आप सब करिये मैं आपको विनम्रता पूर्वक लेकिन विश्वास से कहता हूँ कि ये चार नियम का जो भी पालन करेगा जिन्दगी में बीमारी और रोग उसको कभी आएंगे नहीं परम पुझनिये स्वामी रामदेव जी खुद 40-45 साल से इन चार नियमों का पालन करते हैं आप भी अगर ये पालन करेंगे तो बहुत आच्छा होगा मैं भी करता हूँ मेरे जीवन मैं पिछले 15 वर्षों से योग प्राणायाम करता हूँ उसके साथ कुछ नियम मैंने ब को इतना लाब हुआ है कि कभी बीमारी आती नहीं 15 साल से मैंने हर बार मेरा बीपी चेक किया नॉर्मल है शुगर नॉर्मल है ट्राइगलिसराइट्स नॉर्मल है कॉलेस्ट्रोल नॉर्मल है पिछले 15 साल में कभी सरदी जुकाम भी नहीं हुआ गला भी नहीं बैठा कभी hospital नहीं देखा, कभी doctor के पास नहीं गए, क्योंकि जरूरत नहीं पड़ी, और वो जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि हम निरोगी हैं, स्वस्थ हैं, ये निरोगी और स्वस्थ होने के लिए आयुरवेद की एक छोटी सी जानकारी आपसे मैं शेयर करना चाहता हूँ, आयुरवेद में ये कहा गया है, कि किसी भी व्यक्ती को निरोगी होना है, रोगमुक्त होना है, तो अपने जीवन में तीन बातों का ध्यान रखे, अपना वात, पित और कफ, तीनों का संतुलन रखे वो, तीन तरह के दोश हैं हमारे शरीर में, वात, पित, कफ, आपने सुना होगा, ये त्री दोश आधारित शरीर है, जब वात बहुत बिगड़ जाता है, तो असी से ज़्यादा रोग आते हैं, जब पित बहुत बिगड़ जाता है, तो लगबग 46 से 50 रोग आते हैं, और जब कफ बिगड़ जाता है, तो 28 रोग आते हैं, और वात पित कफ तीनों बिगड़ जाएं, तो 148 रोग आते हैं, सरदी खासी जुकाम से लेकर, और कैंसर तक, जो आखरी रोग माना जाता है, ये सब वात पित कफ के बिगड़ने का खेल है, तो इस देश के आयुरवेद चिकित्सा के सबसे महान लोगों में से, कुछ नाम आप जानते हैं, जैसे चरक रिशी, जैसे शुशुरत रिशी, ऐसे एक रिशी हुए बागवट, बागवट रिशी ने एक पुस्तक लिखी है, उसका नाम है अश्टांग हिर्देयम, और एक पुस्तक लिखी है, उसका नाम है अश्टांग संग्रहम, इन दोनों पुस्तकों में उन्होंने साथ हजार नियम बताए हैं, उन में से चार बताता हूँ, अच्छे लगें तो आज से ही पालन करो और दूसरों को भी बताओ ताकि कोई भी इन नियमों का पालन करे तो बीमार ही ना पड़े ये चारों नियम है वात, पित और कफ को संतुलित रखने के लिए अब वात, पित, कफ तीनों एक साथ आपके संतुलित रहे तो उसके लिए पहला नियम है खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना ये पहला नियम है आप बोलेंगे ये तो बड़ी मुश्किल बात है खाना खाते ही पानी पीते हम तो सब के सब और बिना पानी पीए खाना ही नहीं खाते कई लोग तो खाने से ज़्यादा पानी पीते खाना कम खाते हैं पानी ज़्यादा पीते ये खाना खाने के बाद पानी कभी भी नहीं पीना क्योंकि महर्शी बागवट्ट कहते हैं भोजन अंते विशम वारी मानि भोजन के अंत में पानी पियो तो जहर के पीने के जैसा है इसलिए वो कहते हैं कभी भी खाने के तुरंद बाद पानी मत पियो अब आप मुझे पूछोगे क्यों नहीं पिये कारण बता दो कारण मैं बताना चाहता हूँ सरल भाशा में हम जब खाना खाते हैं तो पेट में सारा खाना इकठा होता है पेट में एक इस्थान होता है उसको हम कहते हैं जठर संस्कृत में हिंदी में जठर कहते हैं अंग्रेजी में उसको एपिगेस्ट्रियम कहते हैं हिंदी में कुछ लोग उसको आमाशय भी कहते हैं ये जठर छोटा सा इस्थान है, आपके पेट में ना भी है ना, उसके लेफ्ट साइड में, बाईं तरफ छोटा सा इस्थान है, सारा खाना आपका इसी स्थान पर आता है, जो भी आप खाते हो, रोटी, चावल, दाल, सबजी, दूद, दही, कुछ भी खाओ, सब कुछ जठर में आता है, अब जठर में जैसे ही खाना इकठा होता है, तो उसमें आग जलती है, और उस आग को कहते हैं जठर अगनी, मिला के बोल देते हैं जठर अगनी, आप जैसे ही खाना खाते हो, पेट में जठर में अगनी जलती है, वो अगनी खाने को पचाती है, और अगनी खाने को ऐसे ही पचाती है जैसे रसोई घर की अगनी खाने को पकाती है आपके रसोई घर में आप अगनी जलाओ उसके उपर दूद रख दो दूद में थोड़ा चावल डाल दो अगनी जब तक जलती रहेगी खीर तब तक बनती रहेगी आप घर में अगनी जलाओ उसके उपर पानी रख दो उसमें डाल डाल दो डाल की पकने की क्रिया तब तक चलेगी जब तक अगनी जलेगी ऐसे ही पेट में होता है जैसे ही आपने खाना खाया पेट में अगनी जलती है और जब तक अगनी जलती है तो खाने के पचने की क्रिया चलती है जैसे रसोई घर में खाना पकाते हैं वैसे ही पेट में भी खाना पकता है इसी को हम पचने की क्रिया कहते हैं अंग्रे जी में उसको डाइजेशन कह देते हैं तो आप ने खाना खाया पेट में अगनी जल गई अब वो खाने को लिया और खूब ठंडा पानी पी लिया बरफ मिलाया हुआ पानी पी लिया फ्रिज का पानी पी लिया क्या होने वाला है अगनी जलेगी की बुझेगी अगनी के उपर पानी डालो तो अगनी और पानी की दोस्ती नहीं है दुश्मनी है पानी अगनी को बुझा देता है तो आपने खाना खाया अगनी जली पीछे से गड़गड पानी पी लिया अब अगनी शान्त हो गई अब खाना पचेगा नहीं तो वो पेट में पड़ा पड़ा सड़ेगा और सड़ा हुआ खाना सो से जादा विश पैदा करेगा और वो सौविश आपकी जिंदगी को नरक बना देंगे और जिंदगी भर आप बीमार पड़े रहेंगे आपको मालूम है कई लोग कहते हैं मुझे पेट में बहुत गैस बनती है ये गैस उनी को बनती है जिनका खाना हजम नहीं होता कोई लोग कहते हैं कि मुझे पेट में जलन होती है ये जलन उनी को होती है जिनका खाना पचता नहीं कोई कहते हैं कि मेरे पेट में एकदम गुम हो जाता है फूल जाता है ये सब वो लक्षण हैं जब खाना पचता नहीं तो खाना पचेगा नहीं, तो सड़ेगा, सड़ेगा तो विश पैदा करेगा, और वो विश आपको बीमार करेंगे, इसलिए महर्शी बागवट्ट ने कहा, खाना खाते ही पानी मत पियो, समझ में आया, फिर आप बोलोगे कितनी देर तक नहीं पियें, कम से कम एक घंटे त तक ही चलती है पेट में, उसके बाद अगनी अप शान्त हो जाती है, उसके बाद पानी पी लो, तो खाना अगर दस बजे खाया, तो ग्यारे बजे पानी पियो, ग्यारे बजे खाया, तो बारे बजे पियो, बारे बजे खाया, तो एक बजे पियो, एक घंटे बाद पानी पीओ, अब आपके मन में ये सवाल आ सकता है, कि खाना खाने के पहले पी लें क्या, हाँ पीलो, 40 मिनट पहले पेट भर के पानी पीलो, 10 बजे खाना खाना है, 9 बज के 20 मिनट पे खूब पानी पीलो, जितना पी सकते हो, 11 बजे खाना खाना है, 10 बज के 20 मिनट पे पीलो, 40 मिनट पहले आप और एक सवाल पूछ सकते हो कि अच्छा ठीक है खाने के बाद पानी तो नहीं पिएंगे कुछ और पी सकते हैं क्या पानी को छोड़कर तो उसके लिए बागवट्टी जी कहते हैं कि खाने के तुरंत बाद अगर पीना है तो दही की लस्सी पियो मठ्ठा अनार का रस पीलो अब आपको होगे यह सब महंगी महंगी चीजें बता रहे हैं गन्य का रस संत्रे का रस अनार का रस पैसे तो हैं नहीं तो सबसे सस्ता रस है नीबू का ही रस पीलो शिकंजी बना के पीलो वो तो सबसे सस्ता है तो खाना खाने के बाद या तो दही की ल लसी या मठ्ठा, खाने के तुरनद बाद पीना है तो कोई फल का रस, खाने के तुरनद बाद पीना है तो दूद, पानी एक घंटे बाद पियो, और अगर एक बात ध्यान रखो तो अच्छा है कि सबेरे खाना खाते हैं, जिसको हम ब्रेकफास्ट कहते हैं नाश्टा, तो का रस पीना अच्छा, दुपैर को खाना खाएं तो लसी और मठा पीना अच्छा, और रात का खाना खाएं तो दूद पीना अच्छा, जो लोग इस नियम का पालन कर सकते हैं, जिन्दगी में कभी भी असी रोग उनको नहीं हो सकते, वात पितकफ तीनों ही इस एक छोटे से नियम से संतुलित रहते हैं, तो ये पहला नियम मैंने आप से कहा, दूसरा नियम एक और है, और वो नियम ये है कि पानी कभी भी पियो, घूट घूट भर के पियो, जैसे गरम चाय पीते हैं, गरम कॉफी पीते हैं, गरम दूद पीते हैं, एक एक घूट भर के, एक एक की आदट डालो ये मूँ में एक बार गिलास लगा लिया गटा-गट उसको खाली कर दिया ये तरीका गड़ बड़ एक गुट पानी दो गुट पानी एक बार में उतना ही पिऊ आप बोलोगे ये क्या चक्कर है बात ऐसी है कि एक गुट पानी जब हम पीते हैं तो मूँ की लार पानी के साथ मिलकर पेट में अंदर जाती है और ये जो मूँ की लार होती है ये छारी होती है और पेट में तो चार पदार्थ पेट के अमल के साथ मिलेगा पेट में अमल बनता है मूमे लार चारी ये होती है तो ये चार को अमल में मिला दिया जाए और ये अच्छे तरीके से मिलकर पेट में जाए तो कभी भी कोई व्यक्ति के पेट को अमलता नहीं होती एसिडिटी नहीं होती और पेट में अमलता नहीं होती तो रक्त में अमलता नहीं होती और जिनके रक्त में अमलता नहीं होती उनकी जिंदगी में कभी भी वात, पित, कफ के असंतुलन की इस्थिती पैदा नहीं होती इसलिए पानी घूट घूट करके पीना मैं आपको एक छोटा सा मेरा अब्जर्वेशन बताता हूँ परिक्षन आप भारत देश में या दुनिया में कहीं भी जाओ मनश्य को छोड़ कर पशू पक्षियों को देखना शुरू करो वो पानी कैसे पीते हैं किसी चड़िया को पानी पीते हुए देखो किसी पक्षी को पानी पीते हुए देखो वो चोँच के एक बून के बराबरी पानी उठाता है एक बार में एक बून पान दी लेगा फिर थोड़ी देर चोँच चलाएगा फिर पीएगा फिर दूसरी बूंद लेगा, फिर चोंच चलाएगा, फिर पिएगा, फिर तीसरी बूंद, एक-एक बूंद पक्षी पानी पीता है, कुत्ते को पानी पीते हुए देखो, चाट-चाट के पानी पीता है, शेर को पानी पीते हुए देखो, चाट-चाट के पानी पीता है, ज कोई पक्षी ओवरवेट नहीं है कोई पशू ओवरवेट नहीं है वो सब स्लिम और ट्रिम है क्योंकि वो इतने होशे आरहें कि पानी चाट के पीते हैं या घूट-गूट करके पीते हैं अब मुझे ये हिरानी होती है कि ये पशू पक्षियों को कौन सिखाता है वो अपने जन्म से ये ग्यान सीख के आते उनका कोई गुरू नहीं है उनका कोई विद्याले नहीं है उनके कोई प्रसिक्षन शिविर नहीं लगते फिर भी उनको इतनी अकल है कि पानी घूट घूट पीना और हम ये मनुश जिनके इतने गुरू इतने विद्याले, इतने कॉलेज सीखने वाले, सिखाने वाले और हम मूर्खों के मूर गटा गट गटा गट पानी पीते रहते तो पानी पीने का तरीका बदल दो घूट घूट भरके पानी पीओ ये दूसरा नियम है तीसरा नियम है कि जिन्दगी में कितनी भी प्यास लगे ठंडा पानी कभी मत पीओ बरफ डाला हुआ पानी फ्रिज में रखा हुआ पानी वाटर कूलर का पानी जिसका तापमान बहुत कम है ये कभी मत पीना क्यों कि शरीर आपका गरम है और पानी ठंडा है अब होता क्या है वो मैं समझाता हूँ सरल भाशा में पेट तो गरम है अब इसमें ठंडा पानी डाल दिया आपने तो अंदर जगडा होता है और जगडा क्या होता है या तो पानी पेट को ठंडा करेगा या पेट पानी को गरम करेगा अगर पानी ने पेट को ठंडा कर दिया तो पेट के ठंडा होते ही हिरदय ठंडा होता है हिरदय के ठंडा होते ही मस्तिष ठंडा होता है मस्तिष के ठंडा होते ही आदमी ठंडा होता है और आदमी ठंडा होते ही राम नाम सत्य होती है आपको मालूम है जब शरीर ठंडा पढ़ जाता है तो घर में भी नहीं रखते निकाल के बाहर सड़क पर रख देते जो घर आपने बनाया अपनी महनत से शरीर के ठंडा पढ़ते ही निकाल बाहर करते हैं उस घर में से और फिर चिलाने लगते हैं लेके जाओ, जल्दी लेके जाओ इसको जला के आओ माने ठंडे शरीर की इज़त नहीं है तो ठंडा पानी क्यों पी रहे हो भाई बंद कर दो कोई जानवर ठंडा पानी नहीं पीता कोई पक्षी नहीं पीता तो आप ये ठंडा पानी पीना बंद करो, सादा पानी पीना शुरू करो, और गर्मी के दिनों में बहुत अगर आपको तकलीफ है, तो मिट्टी के घड़े का पानी पी लेना, फ्रिज का और बरफ का नहीं पीना ये तीसरा नियम है, और चौथा गिलास पानी पीलो, उसके बाद आप टॉइलेट में जाओ, उठते ही पानी पीोगे तो दो फाइदे हैं पहला फाइदा ये है कि पानी पेट में जाकर बड़ी आथ को साफ करता है, और जैसे ही बड़ी आथ की सफाई होगी, पेट पे बाओ पड़ेगा, और आप संडास घर में जाएंगे, दो तीन मिनट में पेट आपका साफ हो जाएगा जिनका पेट सुबह एक बार में साफ हो जाता है, उनकी जिन्दगी में कभी रोग नहीं आता इसलिए सुबह सुबह उठते ही पेट साफ होना ज़रूरी, और उठते ही पानी पियोगे, तो मू की जो लार है, वो पानी के साफ मिलकर अंदर जाएगी, सुबह पेट में एसिड की मात्रा जादा होती है, इसलिए लार का पेट में जाना बहुत ज़रूरी है, इसलिए सुबह उठते ही पानी पीना बहुत ज़रूरी है ये चार नियम है आयुरवेद के, पहला नियम खाना खाने के एक घंटे बाद पानी पीना, दूसरा नियम पानी को हमेशा घूट-घूट भर के पीना, तीसरा नियम कभी भी जिन्दगी में ठंडा पानी नहीं पीना, और चौथा और आकरी नियम, सबेरे उठते ही सबसे पहले पानी पीना चार नियमों का पालन जो भी अपने जीवन में कर सकता है वो वात, पित, कफ तीनों को संतुलित रख सकता है और जिसका वात, पित, कफ संतुलित है, उसके जीवन में बीमारी नहीं आती है और जो बीमार नहीं पढ़ते है वो स्वस्थ और तंदृस्थ और सुखी रहते हैं, उनकी जिन्दगी का खर्चा कम होता है और देश का भी बहुत सारा पैसा बचता है आपको शाहिद मालूम है या नहीं, एक साल में हम जब बीमार पढ़ जाते हैं भारतवासी, तो साल का करीब छे लाख करोड रुपया हमारा खर्च हो जाता है, उन बीमारीों का इलाज करने में इसलिए इतना पैसा फाल्तू में हम खर्च करें हर साल छे लाख करोड ये बहुत बड़ी रकम है इस से बहतर ये है कि हम बीमार ही नहीं पढ़ें और स्वस्त रहें, सुखी रहें और ये छे लाख करोड का जो खर्चा हम करते हैं बीमार पढ़ने पर अक्सर ये ऐलोपैथी की दवाएं खाने में खर्च होता है और जो एलोपैथी की दवाएं हम खा रहे हैं, जैसे परसीटामोल, बेरालगन बूटाजोन, आकसिफिन बूटाजोन, एस्पिरिन, डिस्पिरिन नोवालजिन, ये सब ऐसी खराब दवाएं हैं, जो दुनिया के देशों में 20 साल पहले बंद हो चुकी हैं, भारत में धडले से बिक रही हैं, और हमको बीमारियों से ज़्यादा गंबीर बीमारियों में फसा रही हैं ज़्यादातर दवाएं जो आप खाते हो, वो किड्नी खराब कर देती हैं लीवर खराब कर देती हैं आतों में घाव कर देती है, विकलांगता आ जाती है, पैरलिसिस हो जाता है, ब्रेन हेमरेज हो जाता है, हर्टटेक आ जाता है, दुनिया में लगबग इस समय 84,000 दवाएं बिकती हैं, और आपको सुनकर हैरानी होगी, उनमें से मात्र 170 दवाएं हैं जो काम की हैं, बाकी सब बेकार की दवाएं हैं, उन बेकार की दवाओं को खा कर हम 6 लाग करोड़ खर्च करते हैं, ये बहुत दुख और अफसोस की बात है, और ये 6 लाग करोड़ का खर्चा, समाज के वो लोग करते हैं, जिनको जिन्दगी में हर समय अपना आर्थिक इस्थती को देख के चलना पड़ता है, जिनकी आमंदनी बहुत नहीं है, जिनके घर में आमंदनी के बहुत जादा साधन नहीं है, उनको ये पैसा खर्च करना पड़ता है, तो कई बार क्या होता है, किसी का घर बिख जाता है, किसी के घर के गहने गिर्वी रख जाते है, किसी को कर्ज लेना पड़ ज मैंने इस हिंदुस्तान में पिछले 15 साल के प्रवास में देखा कि गाउं गाउं के गरीब किसान करज ले लेकर ये महेंगी दवाएं खाकर इलाज करते हैं। दवा खाने की जरूरती ना पड़े तो हम सुखी रहें स्वस्त रहें तो योग प्रणायाम करें चार नियमों का जीवन में पालन करें बहुत आसान है आपके लिए।